नमस्कार दोस्तों, मैं सनी आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study Sunny Edu classes में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं वर्तमान में कौन क्या है 2022 को, वो भी July अपडेट के साथ। दोस्तों आज का सेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है और इस टॉपिक से बहुत से क्वेश्चन फंसेंगे, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। तो देर ना करते हुए आज की इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि एकनाथ शिंदे। देख सकते हैं ये वही एकनाथ शिंदे हैं जिन्हें महाराष्ट्र के नए मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है अभी हाल ही में। एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के बीसवें मुख्यमंत्री बने हैं। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? तो महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी हैं, आप सभी याद रखिएगा। महाराष्ट्र के अंदर लोकसभा की सीट कितनी है? तो 48 है, आप सभी याद रखेंगे। और राज्यसभा की सीट कितनी है? तो 19 है। और विधानसभा की सीट कितनी है? तो 288 है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? तो नीति आयोग के नए सीईओ परमेश्वरन अय्यर बने हैं। देख सकते हैं ये वही परमेश्वरन अय्यर हैं जिन्हें अभी हाल ही में नीति आयोग के नए सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है, आप सभी याद रखिएगा। नीति आयोग की बात हो रही है तो नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India, आप सभी याद रखेंगे, जिसे हम हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। और इसका स्थापना हुआ था 1 जनवरी 2015 को और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर और इसके अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी। और परमेश्वरन अय्यर ने अमिताभ कांत की जगह पदभार ग्रहण किया है, आप सभी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष सुमन के बेरी। देख सकते हैं ये वही सुमन के बेरी हैं जिन्हें अभी हाल ही में नीति आयोग के नए उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करें नीति की तो नीति का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India, जिसे हम हिंदी में कहते हैं राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। और इसका स्थापना हुआ था 1 जनवरी 2015 को और इसका मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर स्थित है। और नीति आयोग के नए अध्यक्ष जो हैं वो हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, आप सभी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि एस एल थाओसेन। देख सकते हैं ये वही एस एल थाओसेन हैं जिन्हें अभी हाल ही में सशस्त्र सीमा बल, जिसे हम एसएसबी के नाम से जानते हैं, इसके नए महानिदेशक के रूप में एस एल थाओसेन को नियुक्त किया गया है। देख सकते हैं ये वही थाओसेन हैं जिन्हें अभी हाल ही में सशस्त्र सीमा बल को नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। बात हो रही है एसएसबी की, तो एसएसबी का फुल फॉर्म होता है सशस्त्र सीमा बल, जिसे हम हिंदी में भी कहते हैं सशस्त्र सीमा बल। इसका स्थापना हुआ था 20 दिसंबर उन्नीस को और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी जिसे हम एनआईए के नाम से भी जानते हैं, इसके नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक दिनकर गुप्ता आईपीएस बने हैं। देख सकते हैं ये वही दिनकर गुप्ता आईपीएस हैं जिन्हें राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, आप सभी याद रखेंगे। बात हो रही है एनआईए की, तो एनआईए का फुल फॉर्म होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, आप सभी याद रखेंगे। और इसका स्थापना हुआ था 2009 में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर, आप सभी याद रखेंगे। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन को समझने से पहले जो स्टूडेंट Sunny Edu Classes पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन मिलते रहे। अगर दोस्तों आपको कहीं ना कहीं एक क्लास पसंद आ रही है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रेस परिषद यानी कि पीसीआई की नई महानिदेशक कौन बनी हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि रंजना प्रकाश देसाई। देख सकते हैं ये वही रंजना प्रकाश देसाई हैं जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय प्रेस परिषद यानी कि पीसीआई के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, जिनका नाम रंजना प्रसाद देसाई है। बात हो रही है पीसीआई की, तो पीसीआई का फुल फॉर्म होता है प्रेस काउंसिलिंग ऑफ इंडिया और इसका स्थापना हुआ था 4 July उन्नीस को, आप सभी याद रखेंगे। और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर स्थित है, याद रखिएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि निधि छिब्बर। देख सकते हैं ये वही निधि छिब्बर हैं जिन्हें अभी हाल ही में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। सीबीएसई की बात हो रही है तो सीबीएसई का फुल फॉर्म होता है central board of secondary education, आप सभी याद रखेंगे। और इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में और इसका मुख्यालय है दिल्ली के अंदर। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के नौसेना प्रमुख यानी कि नेवी चीफ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि आर हरि कुमार को भारत के नौसेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है, यानी कि नेवी चीफ आर हरि कुमार को बनाया गया है। आर हरि कुमार एडमिरल करमबीर सिंह का जगह लेंगे, आप सभी याद रखेंगे। भारतीय नौसेना यानी कि इंडियन नेवी इसे हम कहते हैं, इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर और इसे हम नौसेना दिवस के रूप में 4 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष के रूप में मनाए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि एम ए गणपति। देख सकते हैं ये वही एम ए गणपति हैं जिन्हें अभी हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड जिसे हम एनएसजी कहते हैं। इसके नए महानिदेशक एम ए गणपति को बनाया गया है। बात हो रही है एनएसजी की, तो एनएसजी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड और इसके हम हिंदी कहते हैं राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड, जिसका स्थापना 1986 में हुआ था और इसका मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर स्थित है। आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सीईसी कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि राजीव कुमार को बनाया गया है भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त। याद रखेंगे। देख सकते हैं ये वही राजीव कुमार हैं जिन्हें अभी हाल ही में भारत के नए मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में राजीव कुमार को नियुक्त किया गया है। याद रखेंगे, राजीव कुमार ने भारत के 25वें मुख्य चुनाव आयुक्त बनेंगे और इन्होंने सुशील चंद्र का जगह लिए हैं। आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड जिसे हम सेबी कहते हैं, इसके अध्यक्ष कौन हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि माधुरी पुरी बुच। देख सकते हैं ये वही माधुरी पुरी बुच हैं जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड सेबी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। इन्होंने अजय त्यागी का स्थान लिया है। आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि राजेश गेरा को राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र एनआईसी के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। बात हो रही है एनआईसी की, तो एनआईसी का फुल फॉर्म होता है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, आप सभी याद रखेंगे। और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर और इसका स्थापना हुआ था 1976 में। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, याद रखेंगे। भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स के नए निरीक्षण और सुरक्षा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि संजीव कपूर। देख सकते हैं ये वही संजीव कपूर हैं जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय वायुसेना के निरीक्षण और सुरक्षा के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। बात हो रही है इंडियन एयरफोर्स की, तो इसे हम हिंदी में कहते हैं भारतीय वायुसेना और इंग्लिश में कहते हैं इंडियन एयरफोर्स। इसका स्थापना हुआ था 8 अक्टूबर 1932 को और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर। वायुसेना दिवस प्रत्येक वर्ष 8 अक्टूबर को मनाते हैं, आप सभी जानते होंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो बीसीएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि जुल्फिकार हसन। देख सकते हैं ये वही जुल्फिकार हसन हैं जिन्हें अभी हाल ही में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो बीसीएस के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है जुल्फिकार हसन को, आप सभी याद रखेंगे। बीसीएस का फुल फॉर्म होता है bureau of civil aviation security. इसका स्थापना हुआ था जनवरी 1978 में। इसका मुख्यालय नहीं है, इसका मुख्यालय कहीं और होगा, हमें नहीं पता है, इसलिए हम नहीं लिख पाए हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय थल सेना के नए प्रमुख यानी कि आर्मी चीफ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि मनोज सी पांडे। उनतीसवां यहाँ पे रहेगा, गलत हो गया है, अट्ठाईस हो गया है। मनोज पांडे उनतीसवें नंबर पे भारतीय थल सेना के नए प्रमुख यानी कि आर्मी चीफ के रूप में नियुक्त किए गए हैं। आर्मी, इंडियन आर्मी की स्थापना हुई थी एक अप्रैल अट्ठारह सौ पंचानवे में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर और जिसे हम भारतीय थल सेना दिवस पंद्रह जनवरी को प्रत्येक वर्ष मनाते हैं, ये भी आप सभी जानते होंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, एयर इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि नटराजन चंद्रशेखरन को एयर इंडिया का नया अध्यक्ष बनाया गया है। देख सकते हैं ये वही चंद्रशेखरन नटराजन हैं जिन्हें अभी हाल ही में एयर इंडिया का नया अध्यक्ष बनाया गया है। न एयर इंडिया की बात हो रही है तो एयर इंडिया की स्थापना हुई थी 1932 में, जिसका मुख्यालय नई दिल्ली मुंबई के अंदर स्थित है, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टाटा सन्स के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एन चंद्रशेखरन। देख सकते हैं ये वही एन चंद्रशेखरन हैं जिन्हें अभी हाल ही में टाटा सन्स के अध्यक्ष के रूप में भी नियुक्त किया गया है। एन चंद्रशेखरन टाटा सन्स के फिर से अध्यक्ष बन गए हैं। इसका स्थापना हुआ था टाटा सन्स की अठारह सौ अड़सठ में और इसका मुख्यालय मुंबई के अंदर स्थित है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि एस एस मुंद्रा। देख सकते हैं ये वही एस एस मुंद्रा हैं जिन्हें अभी हाल ही में भारतीय शेयर बाजार बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष के रूप में एस एस मुंद्रा को नियुक्त किया गया है। बीएसई की बात हो रही है तो बीएसई के फुल फॉर्म होता है Bombay stock exchange, Bombay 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 stock exchange और इसका स्थापना हुआ था 19 July 1875 में। इसका मुख्यालय है मुंबई के अंदर और इसके जो सीईओ हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के, इसका इसके जो सीईओ हैं आशीष कुमार चौहान हैं, याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि विजय संपाला। देख सकते हैं ये वही विजय सांपाला हैं जिन्हें अभी हाल ही में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, जिनका नाम विजय सांपाला है। वही विजय सांपाला जिन्हें अभी हाल ही में भारत राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किए गए हैं। भारतीय राष्ट्रीय अनुसूचित जाति की स्थापना हुई थी 19 फरवरी 2004 में। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर। विजय संपाला राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के दूसरे बार अध्यक्ष बन गए हैं, याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ग्रामीण विद्युतकरण निगम लिमिटेड प्राइवेट कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंधन निदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि ग्रामीण विद्युतकरण नगर लिमिटेड कंपनी के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक विवेक कुमार देवांगन को बनाया गया है। देख सकते हैं ये वही विवेक कुमार देवांगन हैं जिन्हें अभी हाल ही में ग्रामीण विद्युतकरण नगर निगम लिमिटेड कंपनी के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है।
ग्रामीण विद्युतकरण निगम लिमिटेड कंपनी की स्थापना हुई थी 25 July उन्नीस सौ उनहत्तर में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली के अंदर, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी के नए सलाहकार कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि तरुण कपूर। देख सकते हैं ये वही तरुण कपूर हैं जिन्हें अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नए सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि डॉक्टर मनोज सोनी। देख सकते हैं ये वही डॉक्टर मनोज सोनी हैं जिन्हें अभी हाल ही में वर्तमान में संघ लोक सेवा आयोग, जिसे हम यूपीएससी के नाम से भी जानते हैं, इसके अध्यक्ष डॉक्टर मनोज सोनी को बनाया गया है। संघ लोक सेवा आयोग जिसका फुल फॉर्म होता है यूपीएससी और इसका फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, National Association of Software and Service Company NASSCOM के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि कृष्ण रामानुजम। देख सकते हैं ये वही कृष्ण रामानुजम है जिन्हें National Association of Software and सब सर्विसेज कंपनी यानी कि नैसकॉम के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, जिनका नाम कृष्णा रामानुजम है। नैसकॉम का फुल फॉर्म होता है National Association of Software and Service Commission और इसे हम हिंदी के नाम से एक लिखा गया है। यह भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी और बिजनेस प्रोसेस आउटगोइंग सर्विस एक का एक ट्रेड है, एसोसिएशन ट्रेड है और इसका स्थापना हुआ था 1 मार्च 1988 को। इसका मुख्यालय है मुंबई के नई दिल्ली के अंदर, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय सरकार द्वारा सेमिकॉन इंडिया के लिए एक सलाहकार समिति गठन किया गया है, इस समिति के अध्यक्ष कौन बनेंगे? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि केंद्रीय सरकार द्वारा सेमिकॉन इंडिया के लिए एक समिति सलाहकार का गठन किया गया है, इस समिति के अध्यक्ष अश्विनी वैष्णव बनेंगे, जो केंद्रीय रेल और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री हैं। केंद्र सरकार ने सेमिकॉन इंडिया सलाहकार की समिति गठन की घोषणा कर दी है, जिसमें अश्विनी वैष्णव को समिति अध्यक्ष बनाया जाएगा और राज्य मंत्री राजीव चंद्रशेखरन को इस समिति का उपाध्यक्ष बनाया जाएगा। आप सभी याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि डॉक्टर एस राजू को भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। देख सकते हैं ये वही डॉक्टर एस राजू हैं जिन्हें भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। डॉक्टर एस राजू राजेंद्र सिंह खरगल का स्थान लेंगे और भू भारतीय वैज्ञानिक की स्थापना हुई थी 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन में और इसका मुख्यालय है कोलकाता पश्चिम बंगाल के अंदर, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, भारत के नए लेखा महानियंत्रक सीजीए कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि सोनाली सिंह। देख सकते हैं ये वही सोनाली सिंह हैं जिन्हें भारत के नए लेखा महानियंत्रक सीजीए के रूप में नियुक्त किया गया है, जिसका नाम सोनाली सिंह है। सोनाली सिंह भारत के छब्बीसवें महानियंत्रक बनी हैं और इन्होंने दीपक दास का पदभार ग्रहण किया है। सीजीए की बात हो रही है तो सीजीए का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल जनरल ऑफ अकाउंट्स, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के महासचिव यानी कि राज्यसभा के महासचिव कौन बने हैं? तो प्रमोद चंद्र मोदी। देख सकते हैं ये वही प्रमोद चंद्र मोदी हैं जिन्हें राज्यसभा के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। राज्यसभा के अध्यक्ष कौन हैं? तो एम वेंकैया नायडू हैं। राज्यसभा के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो हरिवंश नारायण सिंह हैं, आप सभी याद रखेंगे। और राज्यसभा के महासचिव कौन हैं? तो प्रमोद चंद्र मोदी हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सैन्य अभियान के नए महानिदेशक डीजीएमओ कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि मनोज कुमार कटियारी। मनोज कुमार कटियार देख सकते हैं ये वही मनोज कुमार कटियार हैं जिन्हें सैन्य अभ्यास के नए महानिदेशक डीजीएमओ बनाया गया है, जिनका नाम मनोज कुमार कटियार है। डीजीएमओ का फुल फॉर्म होता है डायरेक्टर जनरल मिलिट्री कॉपरेशन, आप सभी याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष कौन बनेंगे? तो इसका राइट आंसर रहेगा कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष हैं डॉक्टर एस सोमनाथ। देख सकते हैं ये वही डॉक्टर एस सोमनाथ हैं जिन्हें भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। बात हो रही है इसरो की, तो इसरो का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, आप सभी याद रखेंगे। और इसका स्थापना हुआ था 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में। इसका मुख्यालय है बेंगलुरु कर्नाटक के अंदर, जिसके संस्थापक हैं विक्रम साराभाई, आप सभी याद रखेंगे। तो नमस्कार साथियों, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।